एक जंगल में रहने वाले एक खरगोश और एक गिलहरी बड़े प्यार से रहते थे। वे दोस्त हर वक्त साथ खेलते, उड़ते और मिलजुल कर खाना पीना भी करते थे। उनके दोस्ती की दृढ़ता और खुशियां सभी के बीच मशहूर थीं। एक बार खरगोश ने सोचा कि उन्हें और अधिक अच्छे खिलाड़ियों के साथ खेलना चाहिए। उसे लगा कि गिलहरी उससे कम तेज है और उसे दिखाने का समय आ गया है। एक दिन खरगोश ने गिलहरी से कहा, तुम्हारी दौड़ तो बहुत धीमी है, मुझसे तो काफी पीछे रहती हो। मुझे तो विश्वास ही नहीं होता कि तुम भी खिलाड़ी हो सच्चे। गिलहरी को दिल पर लेने वाले ये शब्द उसे काफी दुखी कर गए, लेकिन उसने खुद को साबित करने का निर्णय किया। अगले दिन खरगोश और गिलहरी के बीच दौड़ की रेस हुई। गिलहरी ने सबको चकमा दे दिया और जीत गई। खरगोश ने हार के बाद स्वीकार किया कि गिलहरी भी उनसे बेहतर खिलाड़ी थी। उसने अपनी गलती समझी और दोनों फिर से सच्चे दोस्त बन गए। कहानी से सीख। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हमें दूसरों की कमियों को उजागर न करके उन्हें सम्मान और समर्थन देना चाहिए। हमें अपने दोस्तों की खूबियों को समझना और उनके साथ खड़े रहना चाहिए, न कि उन्हें दोषी ठहराना। सहानुभूति और मित्रता हमारे जीवन में महत्वपूर्ण होती है और हमें दूसरों की उपलब्धियों को ध्यान में रखना चाहिए।